Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा सभी को। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे 7 फरवरी 2024 की DailyCurrentAffairs, जो आपके आने वाले हर एग्जाम जैसे कि SSC CGL हुआ, SSC GD हुआ, रेलवे का हुआ, एमटीएस का हुआ या कोई भी एग्जाम हुआ, हर एग्जाम के लिए ये करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना हमारे साथ। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। यह था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि किस देश के 2 वर्षीय कार्टर डलास ने सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप तक पहुंचने का विश्व रिकॉर्ड बनाया, तो वो थे स्कॉटलैंड देश के। अब देखते हैं 6 फरवरी 2024 के रिवीजन क्वेश्चन। भारत सरकार ने हाल ही में किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया है? तो सूरत हवाई अड्डे को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया है। किस शहर में भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 आयोजित किया गया है? तो ये आयोजित किया गया है नई दिल्ली में। भारतीय नौसेना ने किस वर्ष को नौसेना असैन्य वर्ष के रूप में घोषणा किया है? तो वो किया है 2024 वर्ष को असैन्य वर्ष के रूप में घोषित किया है। किसे एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? तो जय शाह को नियुक्त किया गया है। किस राज्य सरकार ने उंगले थेड़ी उंगल ओरिल मतलब आपके दरवाजे पर सेवाएं लाना योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है तमिलनाडु राज्य सरकार ने। किस शहर में भारत के पहले बीच साइड स्टार्टअप फेस्ट का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया मैंगलोर शहर में। शिवसेना की किस विधायक का 74 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो अनिल बाबर का 74 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के रामबन अनारदाना को जीआई टैग दिया गया है? तो ये अनारदाना है जम्मू कश्मीर का। Snow leopard population assessment in India report के अनुसार किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्नो लेपर्ड की संख्या सबसे अधिक है? तो लद्दाख में इनकी संख्या सबसे अधिक है। किस राज्य में स्मार्ट पुलिसिंग के तहत सेल्फ बैलेंसिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है उत्तराखंड राज्य में। अब देखते हैं हम आज की करंट अफेयर्स। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना द्वारा एक्सरसाइज वायु शक्ति 24 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो बताइए फ्रेंड्स, कहाँ पर किया जाएगा इस एक्सरसाइज का आयोजन? तो आंसर इसका सी, जैसलमेर में। राजस्थान के जैसलमेर में वायुसेना के द्वारा एक्सरसाइज वायु शक्ति 24 का आयोजन किया जाएगा। कब किया जाएगा? 17 फरवरी। 17 फरवरी 2024 को वायु शक्ति 24 का आयोजन किया जाएगा राजस्थान के जैसलमेर में। जैसलमेर के जो पोखरन एयर टू ग्राउंड है जैसलमेर में Pokhran air to ground range है, वहाँ पर इस एक्सरसाइज का आयोजन किया जाएगा। और आपको बता दें, वायुयान की इस एक्सरसाइज में अब की बार स्वदेशी विमान तेजस और प्रचंड के साथ ध्रुव 121 विमान भाग लेंगे। विमान तेजस भाग लेंगे, प्रचंड ध्रुव के सहित 121 विमान इस एक्सरसाइज में भाग लेंगे, जो वायु सेना के द्वारा शुरू किया गया है। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हुए, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है भारत और यूएई देश के बीच। भारतीय नौसेना ने किस तट पर दीवार से प्रस्थान अभ्यास का आयोजन किया है? तो वो किया है मुंबई तट पर। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने आतंकवादी, गैंगस्टर, ड्रग तस्करों के गठजोड़ के खिलाफ किस ऑपरेशन को चलाया है? तो उसने ऑपरेशन ध्वस्त को चलाया है। किस राज्य में सागर परिक्रमा का पांचवा चरण शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है महाराष्ट्र राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सड़सठवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो बताइए फ्रेंड्स, किस शहर में किया जाएगा भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, लखनऊ शहर में। कहाँ पर किया जाएगा? लखनऊ शहर में किया जाएगा। और रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा, रेलवे सुरक्षा बल 12 फरवरी से लेकर 16 फरवरी 2024 तक लखनऊ में अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन करेगी। और इसकी जिम्मेदारी किसको, इस कार्यक्रम की जिम्मेदारी आपको बता दें आई ए I P D M की केंद्रीय समिति ने आर पी एफ को दी है। आर पी एफ को इसकी जिम्मेदारी सौंपी है कि वो इस भारतीय पुलिस ड्यूटी का आयोजन करेगी। और ये कब होगा आयोजन? 12 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक लखनऊ में होगा, याद रखना। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। ई गवर्नेंस पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है गुवाहाटी शहर में। किस देश को 2024 में संयुक्त राष्ट्र सी ओ पी ट्वेंटी नाइन की मेजबानी के लिए चुना गया है? तो अजरबैजान को इसकी मेजबानी के लिए चुना गया है। किस शहर में खादी कारीगर सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया है? तो यह आयोजन किया गया है वाराणसी शहर में। नोवा पेन आई I am विश्व प्रबंधन सम्मेलन किस राज्य के संबलपुर में आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है उड़ीसा राज्य के संबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The assess triple A award for sustainable finance 2024 में किसे best green bond corporate award दिया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किसे दिया गया ये award best green bond corporate award? तो यह अवार्ड दिया गया है आर ई सी लिमिटेड को। आंसर हो जाएगा B, R E C limited को best green bond corporate award दिया गया है। किसके तहत? विद्युत मंत्रालय के तहत। विद्युत मंत्रालय के तहत आर ई सी फ़ी को a state triple A award for sustainable finance 2024 के लिए best green bond corporate award दिया गया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किसको मरणोपरांत तेंजिंग नोर्गे सम्मान दिया गया है? तो सविता कंसवाल को दिया गया है। टाइम मैगजीन ने किसे सीईओ ऑफ द ईयर चुना है? सैम ऑल्टमैन को। वर्ष के सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो वो है सेल्वा प्रभु तिरुमरन। किस राज्य के 10 वर्षीय विहान तलिया को wild life photographer of the year पुरस्कार दिया गया है? तो वो है कर्नाटक राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस मतलब कि यूपीआई को स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बना? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन बना जो यूपीआई को स्वीकार करने वाला पहला देश है? तो राइट आंसर है इसका डी, फ्रांस देश। जो फ्रांस है भारत से डिजिटल भुगतान स्वीकार करने वाला पहला राज्य बना है, पहला देश बना है, सॉरी कौन सा? फ्रांस देश भारत में डिजिटल भुगतान स्वीकार करने वाला पहला देश बन गया है। और आपको बता दें जो एनपीसीआई ने यूनिफ एनपीआईसी ने हाल ही में घोषणा भी की है कि जो यूपीआई उपभोग करता है वो अब पेरिस में एफिल टावर के लिए टिकट भी खरीद सकते हैं। भारत से एफिल टावर के लिए टिकट खरीद सकते हैं यूपीआई उपभोक्ता। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। भारत सरकार किस देश में एक समर्पित व्यापार क्षेत्र भारत पार्क स्थापित करने की योजना बनाई है? तो वो बनाई है यूएई देश में। समलैंगिक विवाह को आधिकारिक तौर पर मान्यता देने वाला पहला दक्षिण एशियाई कौन सा बना? तो वो बना है नेपाल देश। अगरतला अखौरा रेल प्रोजेक्ट भारत और किस देश से संबंधित है? तो ये भारत और बांग्लादेश से संबंधित है। किस देश ने दक्षिण पूर्व एशिया की पहली high speed railway views launch की है? तो ये लॉन्च की है इंडोनेशिया देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी, ताकि और भी हेल्पफुल वीडियो लेकर आएँ करंट अफेयर्स की आपके लिए। तो क्वेश्चन है कि ग्रैमी अवार्ड 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसने जीता है?
तो आंसर दीजिए, किसे दिया गया बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड? तो राइट आंसर इसका A, this moment. This moment जो एल्बम है इसको ग्रैमी अवार्ड 2024 का बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड दिया गया है। और यह एल्बम किसका है? तो ये दिग्गज भारतीय संगीतकार शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन, इन्होंने अपने एल्बम दिस मोमेंट के लिए बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक अवार्ड जीता है। उनका ये एल्बम है शंकर महादेवन का और जाकिर हुसैन, इन दोनों का मिलकर ये दिस मोमेंट एल्बम है जिसको ग्रैमी अवार्ड दिया गया है। ये एल्बम 30 जून 2023 को रिलीज हुआ था। कब हुआ था ये बेस्ट ग्लोबल दिस मोमेंट वाला? अब 30 जून 2024 को दिस मोमेंट जो एल्बम है रिलीज हुआ था। और आपको ये भी बता दें जो सड़सठवां ग्रैमी अवार्ड है ये कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो ये आयोजित हुआ था लॉस एंजल्स में। लॉस एंजल्स में ये म्यूजिक अवार्ड आयोजित किया गया था सड़सठवां ग्रैमी अवार्ड का। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। आईजीबीसी ग्रीन कैंपस रेटिंग के तहत N I C M A R में किस शहर को प्लेटिनम प्रमाणन मिला है? तो वो मिला है हैदराबाद शहर को। किसे उत्कृष्ट वैज्ञानिक योगदान के लिए कर्मवीर चक्र पदक और रेक्स कर्मवीर ग्लोबल फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? तो वह है हेमचंद्र रवि कुमार को। किस बाल अधिकार अधिवक्ता ने इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 जीता है? तो वो जीता है ललिता नटराजन ने। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने किसको उत्कृष्ट उपलब्धि श्रेणी में वर्ष 2023 के लिए Indian of the year award प्रदान किया है? तो ये अवार्ड दिया गया है इसरो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड किसने बनाया? तो आंसर दीजिए किसने बनाया ये रिकॉर्ड अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय बिताने का? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका सी, ओलेग कोनोनेको ने। ओलेग कोनोनेको ने स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड बनाया है, जो एक रूसी अंतरिक्ष यात्री है। ये कौन? ओलेग कोनोनेको रूसी अंतरिक्ष यात्री है। इन्होंने 878 दिन से भी अधिक समय अंतरिक्ष में बिताया है। कितने दिन? 878 दिन से भी अधिक समय अंतरिक्ष में बिताने के साथ ही ये अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने का नया रिकॉर्ड बनाया है इन्होंने, ओलेग कोनोनेंको ने।
अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं इसकी। किस राज्य की 16 वर्षीय प्रतिभावान महिला सुचेता सतीश ने 100 से ज़्यादा भाषाओं में गाना गाकर गिनीज रिकॉर्ड बनाया है? तो वो है केरल राज्य की। किस शहर ने सबसे बड़ी पठन गतिविधियों के लिए नए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो बनाए पुणे शहर ने। किस शहर में आयोजित तानसेन महोत्सव 2023 में सबसे बड़े तबला समूह का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम दर्ज हुआ है? तो वो हुआ है ग्वालियर शहर में। किस शहर में योग दिवस कार्यक्रम में एक पॉइंट तिरपन लाख लोगों की भागीदारी के साथ नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बना है सूरत शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के भवारना में गांव चलो अभियान की शुरुआत की गई है? तो किस राज्य के भवारना में इस अभियान की शुरुआत की गई है? तो आंसर हो जाएगा इसका डी, हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश राज्य के जो भवारना में गांव चलो अभियान की शुरुआत की गई है, किसके तहत? भारतीय जनता पार्टी के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई है। इन्होंने शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के बीच के अंतर को पाटने के लिए गांव चलो अभियान की शुरुआत की है। भारतीय जनता पार्टी ने की है ये। कहाँ पर की है, कौन से राज्य में? हिमाचल प्रदेश राज्य से। और इस अभियान के अंतर्गत पार्टी कार्यकर्ता सात लाख गांव का दौरा करेगी। मतलब इस अभियान के द्वारा वह सात लाख गांव का दौरा करेंगे वो भारतीय जनता पार्टी। हिमाचल प्रदेश के भवाना में यह अभियान शुरू किया गया है और सात लाख गांव का दौरा करेंगे इस अभियान के द्वारा। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। किस बैंक के द्वारा I am Aadhaar, Aadhaar is me अभियान शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया फेडरल बैंक के द्वारा। किस शहर में भारत के पहले शीतकालीन वैज्ञानिक आर्कटिक अभियान का शुभारंभ किया गया है? नई दिल्ली शहर में। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दिदिर सुरक्षा कवच अभियान शुरू किया है? तो ये किया है पश्चिम बंगाल राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू किया है। किस शहर में भारत के पहले शीतकालीन वैज्ञानिक आर्कटिक अभियान का शुभारंभ किया गया है? तो ये अभियान शुरू किया गया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो कहाँ पर रखी गई इसकी आधारशिला? तो राइट आंसर हो जाएगा ए, हैदराबाद शहर में। हैदराबाद शहर के जो प्रसिद्ध सालार जंग संग्रहालय है वहाँ पर डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला रखी गई है। और केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने संग्रहालय के पश्चिम ब्लॉक में इसकी आधारशिला रखी है। किशन रेड्डी ने संग्रहालय के पश्चिम ब्लॉक में आधारशिला रखी है।
अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है? वाराणसी शहर में। केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस शहर में आयुष दीक्षा की आधारशिला रखी है? तो ये रखी है भुवनेश्वर शहर में। नितिन गडकरी ने किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क की आधारशिला रखी है? तो वो रखी है नागपुर शहर में। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य में श्री हनुमान लोक बनाने के लिए आधारशिला रखी है? तो वो रखी है मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर के मेट लाइफ स्टेडियम में फीफा विश्व कप 2026 का फाइनल आयोजित किया जाएगा? तो किस शहर के स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा फीफा विश्व कप, बताइए। राइट आंसर है ए, न्यूयॉर्क शहर में। आपको बता दें न्यू न्यूयॉर्क जो शहर है वहाँ के जो मेट लाइफ स्टेडियम है वहाँ पर फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन किया जाएगा। और ये कब किया जाएगा? 19 जुलाई 2026 को। 19 जुलाई 26 को इसका फाइनल मैच होगा न्यूयॉर्क के मेट लाइफ स्टेडियम में, और जिसमें यूएसए, कनाडा और मैक्सिको इसकी सह मेजबानी करेंगे इस फीफा वर्ल्ड कप की। कौन करेंगे? यूएस, कनाडा और मैक्सिको इसकी सह मेजबानी करेंगे 19 जुलाई 2026 को। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस देश के द्वारा एफ I H hockey five के विश्व क्वालिफाई की मेजबानी की है? तो ये की है ओमान देश के द्वारा। भारत ने किस देश को हराकर महिला अंडर नाइनटीन टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 जीता है? तो ये जीता भारत ने इंग्लैंड देश को हराकर। किस देश ने बेल्जियम को हराकर हॉकी विश्व कप 2023 जीत लिया है? तो जर्मनी ने जीता है ये बेल्जियम को हराकर। हॉकी विश्व कप 2023 में किस देश ने हॉकी विश्व कप इतिहास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है? तो ये की है नीदरलैंड देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहले बिम्स्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किस शहर में किया गया है इस चैंपियनशिप का आयोजन? तो राइट आंसर है इसका सी, नई दिल्ली शहर में। नई दिल्ली शहर में पहले बिम्स्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है और यह आयोजन 6 फरवरी से लेकर 9 फरवरी 2024 तक किया जाएगा। कब से कब तक? 6 फरवरी से लेकर 9 फरवरी तक इस चैंपियनशिप का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। और केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर इस चैंपियनशिप का उद्घाटन करेंगे। कौन करेंगे इस चैंपियनशिप का उद्घाटन? खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर। और बिम्स्टेक की स्थापना पूछी जाए तो कब की गई थी? तो इस बिम्स्टेक की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। उन्नीस सौ सत्तानवे में बिम्स्टेक की स्थापना की गई थी।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय कौन बने? मान सिंह। वर्ष 2024 में किस देश में वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लीजेंड का आयोजन किया जाएगा? तो ये किया जाएगा इंग्लैंड देश में। किस राज्य में अड़तीसवें नेशनल गेम्स 2024 का आयोजन किया जाएगा? तो वो किया जाएगा उत्तराखंड राज्य में। किस शहर की मेजबानी में सातवीं एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का आयोजन किया गया है? तो वो किया गया रांची शहर की मेजबानी में। आज का क्वेश्चन देखते हैं। खेलो इंडिया गेम्स 2024 में किस राज्य ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो किस राज्य ने किया है शीर्ष स्थान हासिल? तो आंसर इसका आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं। कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वो क्या कहलाता है? हार्डवेयर। और जिसको हम स्पर्श नहीं कर सकते वो सॉफ्टवेयर। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? तो वो है रेडान। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? तो 500 सेकंड का समय लेता है। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया था? तो 14 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को पोखरण में किया था। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र, जो पृथ्वी से हमें चमकीला दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। पीडीएफ्स और नोट्स भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.